फ्रेंड्स, अगर YouTube shorts videos को वायरल कराना चाहते हो तो आपका जो YouTube shorts का thumbnail होता है बहुत इंपॉर्टेंट या फिर अहम रोल प्ले करता है आपके YouTube shorts video को वायरल कराने में। पर बहुत सारे क्रिएटर आप यहाँ पे सोचेंगे भाई thumbnail का ऑप्शन तो हमको मिलता ही नहीं, आप जितने भी shorts वीडियोस अपलोड करते हो कभी भी उसमें thumbnail को सेलेक्ट करते ही नहीं हो। पर यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि आप जो है अपने YouTube shorts पे thumbnail को सेलेक्ट कर सकते हो, लगा सकते हो। यहाँ पे आपने जितने भी thumbnail अपलोड किया, मैं भी दिखाऊंगा आपको, यहाँ पे स्क्रीन आपको ऑन दिख रही होगी। मैंने जितने भी shorts अपलोड किए, कहीं पे भी आप वाई टी स्टूडियो में मैं जाता हूँ, यहाँ पे देख रहे होंगे कोई एक shorts वीडियो मैं लेता हूँ, ऑप्शन मिलता है पेंसिल का, सिंपल सा इसमें जाता हूँ, पेंसिल वाले ऑप्शन पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स आपको कहीं पे भी ये ऑप्शन नहीं मिलता कि आप अपने YouTube shorts video को जो thumbnail है उसे चेंज कर सकते हो या फिर Gallery से उठा सकते हो। कहीं पे भी जो आप यहाँ पे देखोगे कहीं पे भी ऑप्शन नहीं मिलता कि YouTube shorts video का thumbnail आप चेंज कर सकते हो। पर मैं आपको बताने वाला हूँ ये कर सकते हो कैसे, उसके लिए वीडियो को एंड तक देखना है। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिला और यही एक जो कमी रह जाती है आपके shorts वीडियो को वायरल कराने में, ये बहुत बड़ी कमी रह जाती है, क्योंकि आपका जो फर्स्ट इंप्रेशन होता है जब किसी भी क्रिएटर के पास, व्यूअर के पास आपका शॉर्ट जाता है तो thumbnail का ऑप्शन होता नहीं और आप वो जो रैंडम होता है वही सेलेक्ट होता है। तो कैसे करना है अब मैं आपको दिखाता हूँ। स्क्रीन आपको ऑन दिख रही होगी यहाँ पे सकते हो। उससे पहले वीडियो पसंद आए, आपका काम हो जाए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन ऑन करना। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं एक अपना यूट्यूब चैनल मैंने ओपन कर दिया, आप देख रहे होंगे यहाँ पे कोई भी एक यहाँ पे जो प्लस वाला ऑप्शन होता है, मैं जाता हूँ यहाँ पे एक shorts वीडियो अपलोड करके और thumbnail सेलेक्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो अपलोड ए shorts पे मैं जाता हूँ, यहाँ पे देख रहे होंगे। अब यहाँ पे आपको जो 50 से 15 सेकंड है इसको आप 60 सेकंड अपने shorts जो लेंथ होगी उसके हिसाब से आपको कर देना है। तो Gallery का ऑप्शन आता है, यहाँ पे Gallery का ऑप्शन आ चुका है। तो सिंपल सा मैं एक यहाँ पे ये जो 28 सेकंड का है इसको मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया है और सिंपल सा यहाँ पे मैं कर देता हूँ नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स प्रोसेसिंग हो रही है यहाँ पे, ये आपको कर देना है। और कैसे आप thumbnail को सेलेक्ट कर सकते हो वो बताता हूँ। जब तक प्रोसेसिंग हो रही है आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है ये। देखो सब कुछ हो गया, आप अपने हिसाब से इसे कस्टमाइज़ कर सकते हो। मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि thumbnail सेलेक्ट कैसे करते हो। तो यहाँ से मैं ओके कर देता हूँ। अभी भी देखो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं नीचे, sound, voice over, text, timeline, filter, पर कहीं पे भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो आप अपने हिसाब से इसे कर लेना। उसके बाद हमें नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करता हूँ फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट करने के बाद आपको टाइटल जो भी आप आ, देना चाहते हो दे सकते हो, यहाँ पे हैशटैग लगा सकते हो, पर यहाँ पे भी आपको कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है कि जिससे आप thumbnail सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलो मैं यहाँ पे YouTube shorts करके कुछ लिख देता हूँ, यूट्यूब और shorts. उसके बाद जैसे आप हैशटैग यूज़ करते हो कर सकते हो। अब बताऊंगा कि आप thumbnail सेलेक्ट कैसे कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको आओगे कुछ नहीं मिलेगा। अब यहाँ आने के बाद आपको दोबारा से जो पेंसिल वाला ऑप्शन है सिंपल सा इसे टैप कर देना। पेंसिल वाले ऑप्शन को आपने टैप कर दिया है।
अब इसमें से जितने भी आप देखोगे यहाँ पे, जहाँ पे भी मैं अपने इस स्क्रीन को आगे पीछे कर रहा हूँ, जो भी आपके YouTube shorts का सबसे इम्पोर्टेंट और अट्रैक्टिव जो कैची वाला होता है वो thumbnail आपको दिख रहा है, आप वहाँ पे से सेलेक्ट कर सकते हो। क्योंकि मैंने एक फ़ोन का ले रखा है तो यहाँ पे एक फ़ोन का आपको इमेज दिख रहा होगा, thumbnail दिख रहा होगा। तो आप अपने 28 सेकंड, 28 सेकंड, 30 सेकंड, 60 सेकंड जितना वीडियो है उसमें से जो सबसे बेस्ट पार्ट आपका है कि जब किसी व्यूवर्स के पास जाए उसकी आंखें जो है भाई इसमें ऐसा क्या है, तो वहाँ पे आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो। सिंपल सा आप इसे यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे आगे पीछे दाएं बाएं, यहाँ पे आप इसे सेलेक्ट करके सिंपल से इसे डन कर सकते हो। जैसे आप डन करोगे वो वाला पार्ट आपका YouTube shorts का thumbnail यहाँ पे हो जाएगा। सिंपल सा आपको यहाँ पे ये अपलोड कर देना। अब ये अपलोड यहाँ पे हो रहा है, आप देख रहे होंगे यहाँ पे सी और वीडियो। तो यहाँ पे आप, आप देख रहे होंगे अपलोडिंग स्टार्ट हो चुके हैं और वो thumbnail जो आपने सेलेक्ट किया है वो आपके YouTube shorts पे वहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। और ये चीज़ आपको वाई टी स्टूडियो में आप इसे नहीं कर सकते हो, आपको जो है जो ऐप है यूट्यूब ऐप वहाँ से आपको ये करना है। तो बहुत सिंपल सा तरीका है कैसे आप अपने YouTube shorts video के लिए thumbnail को सेलेक्ट कर सकते हो और thumbnail को चूज़ कर सकते हो। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना है, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपके यूट्यूब से टिप्स ट्रिक्स जितने भी अपडेट है सबसे रिलेटेड वीडियो सबसे पहले मिलती है। तो मिलता हूँ एक न्यू वीडियो में।